हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? मैं हूं सुप्रतिम और आप देख रहे हो मेरा channel reviews unbox, tech news का सही ठिकाना। तो दोस्तों आज दो साल ऑलमोस्ट हो चुका है जो कि मैं कोई नया वीडियो नहीं डाला, उसका कुछ बेसिक रीजन भी है और थोड़ा सा मैं डिमोटिवेट भी हो गया था। तो एनीवे दोस्तों, अभी जो कि है नया वीडियो लेके आ चुका हूँ आपके साथ, और जो भी गलतियाँ हैं उसके लिए माफ़ी मांग लेता हूँ आप लोगों से। एनीवे दोस्तों, तो अभी जो कि है आज आपको डिस्क्रिप्शन से पता चल ही गया होगा, एक नॉर्मल सा unboxing है। काफ़ी दिनों का शौक था एक gaming laptop लेने का, काफ़ी सारे लैपटॉप्स यूज़ कर चुका हूँ मैं, आ, मेरे पास ऑफिस लैपटॉप्स भी है। तो एनीवे दोस्तों, ये सारी बातें हटा के आपको मैं बता दूँ जो कि मुद्दे वाला टॉपिक है, एक gaming laptop है जो कि acer की तरफ से acer nitro five. तो दोस्तों उसका unboxing आज मैं करूंगा, आप लोगों के साथ एकदम शेयर करूंगा बढ़िया से। तो इस इंट्रो के बाद आप लोग देखिए इसका unboxing. तो फ्रेंड्स, इस तरह का कुछ पैकेजिंग में आता है अमेजन की तरफ से जो बॉक्सिंग पैकेज है, आप देख सकते हो कुछ इस तरह का पैकेजिंग है, तो ज़्यादा कुछ लिखा हुआ नहीं है। हाँ, इसमें कुछ नंबर वगैरह दिया हुआ है, I can show you that. So I don't know what is this. So अभी इसको जो किया है फटाक से खोल के देखते हैं। ये नॉर्मल सा किचन वाला नाइफ है, इसे से खोलते हैं, देखते हैं क्या है। हाँ, मैं एकदम करेक्ट ही इसको कर रहा हूँ। अभी फटाक से इसको देखते हैं क्या है इसके अंदर में। चलिए, ये इस तरह का पैकेजिंग में जो कि है अमेजन ने भेजा है, काफ़ी अच्छा पैकेजिंग है। इसमें से कुछ इस तरह के पेपर्स निकलते हैं। अच्छा, इसके अंदर और एक बॉक्स है, ये देखिए। तो ये रहा और एक बॉक्स, तो ये अमेजन का बॉक्स है। एनीवे इसको अभी हटाते हैं, इसको अभी खोलना है। तो अच्छा, इसमें कुछ वगैरह ऐसा कुछ है, देख सकते हैं। ऐसा आप लोगों को दिखा देता हूँ, एकदम से सील पैक्ड है। इधर में भी कुछ लिखा हुआ है, कुछ डिटेल्स दिया हुआ है acer का जो laptop है उसके बारे में। तो अभी इसको एक बारी इसको सील को ओपन करते हैं। एनीवे ये छुरी से नहीं होगा तो मैं एक नाइफ़ ले लेता हूँ, एक कटर नाइफ़ है, ये देखिए मेरे हाथ के पास ही था। तो ये कटर नाइफ़ से मैं इसको ओपन करता हूँ। पैकेजिंग तो दोस्तों काफ़ी अच्छा पैकेजिंग इन्होंने करके दिया है, क्योंकि laptop का बात है तो ऑब्वियस ही बात है। अच्छा, इसके अंदर और एक पैकेजिंग आपको मिल जाता है जो कि आप देख सकते हो कुछ इस तरह का पैकेजिंग में आता है। ये acer का इस तरह का पैकेजिंग में आता है। तो अभी इसको फिर इस तरह से पकड़ के निकालना है। सो, पैकेजिंग के मामले में acer ने बहुत ही ध्यान दिया है। तीन मतलब ऑलमोस्ट दो पैकिंग के बाद अमेजन ने भी उसमें पैक करके दिया है। तो पैकेजिंग काफ़ी बढ़िया है दोस्तों। सो, उसके लिए तो नो डाउट इसको फाइव स्टार देना ही पड़ता है आउट ऑफ फाइव अगर मैं कैलकुलेट करूँ, not out of ten. तो एनीवे anyway, दोस्तों अभी इसका सील ओपन करते हैं और देखते हैं इसका अंदर में अभी हमें क्या क्या सारे सामान जो कि है प्रोडक्ट के साथ, laptop के साथ, इसका मतलब क्या क्या देखने को मिलता है। सो एनीवे ये फटाक से मैंने इसको ओपन कर लिया है। इस तरह का अंदर में जो कि है आपको कुछ सामान देखने को मिल जाता है। तो एनीवे इसके अंदर में एक ब्लैक कलर का ये बॉक्स है, ये बॉक्स को थोड़ा देर में ओपन करते हैं। ये शायद से हमारा laptop है, तो laptop को निकाल लेते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हो laptop कुछ इस तरह का, और इसके अंदर में और कुछ भी नहीं है। ये बॉक्स को भी साइड में कर देता हूँ मैं। तो अभी जो कि है आपको यहाँ पर कुछ पेपर वर्क्स मिल जाता है। इसमें जो कि है planet nine dot G G का जो भी है कुछ स्टिकर वगैरह है, इसमें एक बुकलेट सा है और ये भी कुछ पेपर वर्क्स है acer की तरफ से। तो एनीवे दोस्तों ये सब बाद में हम लोग देखेंगे, फर्स्ट देखेंगे इस ब्लैक बॉक्स में क्या है, उसके बाद laptop पे आते हैं। तो इस ये जो ब्लैक बॉक्स है इसके अंदर में शायद से चार्जर होगा। हाँ दोस्तों ये देखिए, ये आपका जो पावर ब्रिक है, काफ़ी ह्यूज सा एक पावर ब्रिक है दोस्तों, आप लोग देख सकते हो। ये कुछ इस तरह का पावर ब्रिक है, पता नहीं इसका वॉट कितना है, वो मैं आपको स्क्रीन में दे दूंगा इसका सारा जो भी डिटेल्स है, प्रोडक्ट डिटेल्स। तो ये कुछ पावर ब्रिक आता है और इसका जो केबल है इसको कनेक्ट करने के लिए, तो ये वो केबल है और इसमें कुछ भी नहीं आता है फ्रेंड्स। अभी देखते हैं हम लोग ये सारा चीज़ें हटा के अभी जो कि है इसका laptop ओपन करके देखते हैं इसमें क्या क्या अभी हमें मिलेगा देखने को। तो शायद इसमें काफ़ी अच्छा पैकेजिंग है फ्रेंड्स, एक कुशन के बाद, और काफ़ी हेवी laptop है। मैं ये नहीं बोलूँगा कि एकदम हल्का सा laptop है, काफ़ी हेवी laptop है। I think it's almost around two point five kilo. Oh it's just awesome laptop friends. आप लोग देख सकते हो acer का यहाँ पर एक लोगो आ जाता है, यहाँ पर nitro जो कि है, ये nitro का जो कि है यहाँ पर एक राइटिंग आ जाता है, पीछे एक जो कि है इसका जो पावर कनेक्शन कनेक्टर है वो पीछे आ जाता है। एनीवे आप लोगों को काफ़ी इस, इस प्रोडक्ट के वीडियो से ऐसे भी पता होगा कि इसमें क्या क्या मिलता है, तो भी एक बार आपको मैं बता देता हूँ। इसमें एक इस साइड में, मतलब आपका राइट साइड में जो कि है H D M I port मिल जाता है, एक type C U S B port मिल जाता है, एक टाइप सी पोर्ट आपको भी मिल जाता है U S B three point O के साथ। इधर भी थ्री पॉइंट ओ का दो यू एस बी टाइप आपका जो कि है पोर्ट मिल जाता है, इंक्लूडिंग एक हेडफोन जैक, इथरनेट का कनेक्शन और इधर एक नेट लॉक मिल जाता है। सो एनीवे इसको अभी ओपन करके देखते हैं इसके अंदर में क्या है। तो वाओ दोस्तों, आप लोग कुछ देख सकते हो इस तरह का जो कि laptop देखने में है, काफ़ी अच्छा सा एकदम इसका जो इंटरफेस है काफ़ी बढ़िया है। और इसमें जो कि एक पेपर वर्क था और एक ये थोड़ा सा इसका प्रोटेक्शन के लिए शायद से दिया हुआ होगा कीबोर्ड का। तो ये बेसिकली इस तरह का लुक्स में आता है ये laptop. काफ़ी नीट एंड क्लीन प्रेजेंटेशन है, इसमें ज़्यादा कुछ इन्होंने स्टिकर स्टिकरिंग आप नहीं किया है। आ, अभी इसको मैं ऑन करूंगा, इसको थोड़ा सा कॉन्फ़िगर करूंगा, उसके बाद मैं आपको बताऊंगा इसका परफॉर्मेंस कैसा था, क्या था क्या नहीं था। इसको एनीवे एक बार ऑन करते हैं और आपको एक बार दिखा देता हूं आपके सामने ही ऑन करके किस तरह से ये बूटअप, पता नहीं इसमें पावर होगा भी या नहीं। तो एक बार मैंने इसको दबाया, शायद मुझे ज़ोर से दबाना पड़ेगा, पता नहीं कैसा है।
तो I don't think इसमें कुछ पावर बचा है या नहीं, मैं इसको दो बार ऑलरेडी दबा चुका हूँ। I think ये अभी तक इसमें पावर नहीं है, तो इसको मुझे शायद से पावर अप करके इसको एक बार ऑन करना होगा। तो एनीवे इसको मैं एक बार ऑन करता हूँ, उसके बाद मैं आपके साथ इसके सारे डिटेल्स, बाकी के डिटेल्स शेयर करूँगा, क्या रहा मेरा एक्सपीरियंस इसको यूज़ करने का और किस तरह से ये कौन से कौन से स्पेसिफिकेशंस के साथ आता है और किस तरह से इसका परफॉर्मेंस रहता है in day to day life. So anyway दोस्तों, सो यही था इसका unboxing. इस तरह से कुछ इस, ये laptop देखने में पीछे से भी आ, कुछ इस तरह से इसके वेंट्स आप देख सकते हो दोस्तों। यहाँ पर एक दो फैन दिया हुआ है और इसकी एग्जॉस्ट वेंट्स काफ़ी बढ़िया है, काफ़ी ओपन वाइड वेंट्स है, जिससे आपका आप अगर gaming करते हो, अगर आप कोई हार्डकोर काम करते हो तो उसमें भी आपको जो कि काफ़ी अच्छा ये परफॉर्मेंस देने वाला है ये laptop. मुझे तो बहुत पसंद आया है। और इसके इसका जो ये इंटेल का जो चिपसेट है वो है आई सेवन वाला वेरिएंट है और एनवीडिया का थर्टी फिफ्टी टी आई वाला जो कि है ग्राफिक्स कार्ड के साथ आता है। तो काफ़ी एक पावरफुल सा laptop है। अभी देखना है इसका परफॉर्मेंस क्या है। एनीवे दोस्तों, बाकी के बातें करते हैं इसको यूज़ करने के बाद। तो दोस्तों आशा करता हूं कि आपको unboxing जो कि इस प्रोडक्ट का काफ़ी अच्छा लगा होगा। तो दोस्तों इस प्रोडक्ट के बारे में अगर मैं ज़्यादा तो कुछ बता नहीं पाऊंगा क्योंकि मैंने अभी तक इसको यूज़ नहीं किया है। तो इसको यूज़ करने के बाद ही शायद मैं आपको इसके पूरे डिटेल्स शायद कमेंट सेक्शन में या तो कोई नया वीडियो बना के बता दूं इस प्रोडक्ट के बारे में। तो काफ़ी अच्छा सा प्रोडक्ट जो कि देख के मुझे लगता है, और इवन मैंने भी थोड़ा बहुत ऑनलाइन सर्च और यूट्यूब में बहुत सारे इसके रिव्यू वीडियोज़ देखा था, तो काफ़ी बढ़िया सा जो कि ये प्रोडक्ट मुझे लगा, तो इसीलिए मैंने भी इसको खरीदा है। काफ़ी दिनों का शौक था एक laptop लेने का। तो एनीवे दोस्तों, इसके जो बाकी के जो स्पेसिफिकेशन आप मेरे स्क्रीन में देख सकते हो। तो दोस्तों बस इतना ही आज इस unboxing में, और आशा करता हूं कि आपको ये unboxing काफी अच्छा लगा होगा। तो एनीवे अगर आपने अभी तक मेरा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिए, उसके बगल में जो बेल नोटिफिकेशन है उसको भी प्रेस कर दीजिए, Like Share तो जरूर से कीजिए। आशा करता हूं कि आगे वाले दिनों में आपको इससे भी अच्छा वीडियोज में दे सकूं। तो एनीवे दोस्तों, अच्छा रहिएगा, बढ़िया रहिएगा, मिलते कोई नया वीडियो के साथ।